हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद से भरी एक नई सुबह में मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको घर के बहुत ही कम सामग्री से आइसक्रीम बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ। देखिए, मैंने सिर्फ दूध से ही ये आइसक्रीम बनाया है, कितनी बढ़िया, कितनी डिलीशियस। तो आइए चलिए इसकी तैयारी देखते हैं। देखिए, ये आइसक्रीम की रेसिपी मैं बताने वाली हूँ आपको। तो चलिए आगे की तैयारी देखते हैं, इसमें क्या-क्या लगने वाला है। तो ये देखिए, मैंने एक बर्तन रख लिया है गैस में और ये मैं लगभग आधा लीटर दूध डाल रही हूँ इसमें। तो घर में जो भी दूध है आपके पास वो दूध आप ले सकते हैं, चाहे पैकेट वाला हो चाहे घर का कोई सा भी दूध हो, तो आप उसी दूध से आप बना सकते हैं। देखिए, बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही कम चीज़ों से मैं आपको आइसक्रीम की रेसिपी बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये थोड़ा सा दूध हमको आधी कप जैसा इसमें ले लेना है, कटोरी में या मग में, कुछ में भी, और इसमें हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे लगभग दो चम्मच। तो इसको अच्छे से घोल के रख देना है, अभी इसका उपयोग बाद में करेंगे हम। तो कॉर्नफ्लोर को घोल के रखना है और इधर दूध हमारा बॉईल हो रहा है। तो अभी हम मिक्स नहीं करेंगे जब तक दूध बॉईल ना हो जाए। तो देखिए, हमारा दूध बॉईल हो चुका ये। तो ज़्यादा देर नहीं लगता फ्रेंड्स ये दूध बॉईल होने में, बस हमको ज़्यादा दूध को गर्म नहीं करना है, बस एक दो बॉयल आ जाए, उसके बाद फिर हम इसमें देखिए इसको लगभग चलाते रहना है, नीचे जले ना तले पे, ताकि दूध हमारा, तो नहीं तो आइसक्रीम का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, इसलिए हमको बहुत सावधानी से बनाना होता है। और बाकी हमको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए इसके लिए। तो आप ध्यान से वीडियो को एंड तक देखिए। देखिए, मैं कितने सरल तरीके से और कितने कम चीज़ों में आपको बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बना के बता रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने शक्कर ऐड कर दिया है। आप टेस्टी के अकॉर्डिंग शक्कर डाल सकते हैं, आप ज़्यादा मीठा खाते तो ज़्यादा या फिर कम। तो मैंने इसमें लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैंने शक्कर ले लिया था। और ये देखिए, मैंने मलाई बचा के रखा हुआ था एक कप, तो वो मलाई ऐड करना है हमको दूध में। अगर आपके पास है तो मलाई ज़रूर डाल दीजिए, तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है आइसक्रीम का। देखिए तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपके पास वेनिला एसेंस है तो आप यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर आप वैसे ही साधारण तरीके से आप बना सकते हैं। तो मैंने अभी इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, क्योंकि हर किसी के पास हर चीज़ अवेलेबल नहीं होता है फ्रेंड। तो मैंने बहुत ही सरल तरीके से आपको बता रही हूँ ये। तो ये देखिए, मैंने कॉर्नफ्लोर जो घोल के रखा था उसको एक बार अच्छे से और घोल लेना है, क्योंकि नीचे बैठ जाता है कॉर्नफ्लोर, इसलिए उसको एक बार चम्मच से और घोल लेना है। उसके बाद धीरे धीरे करके दो तीन बार में करके हमको चलाते हुए उसको ऐड करना है दूध में।
तो देखिए तो मैं दो तीन बार करके धीरे धीरे उसको डाला है, इसमें ऐड किया है और लगभग हमको चलाते ही रहना है, नीचे तले पे ना जमे करके। और अब हम इसको इतनी देर ही उबालना है जितनी देर में ये दूध गाढ़ा हो जाए। ज़्यादा देर हमको इसको नहीं उबालना है। ये देखिए, अब बिल्कुल दो से तीन मिनट में ये दूध गाढ़ा हो जाएगा कॉर्नफ्लोर डालते ही। तो हमको अब इस स्टेज पे गैस बंद कर देना है। ये देखिए गाढ़े, ये देखिए इसके थिक थिकनेस कितनी बढ़िया हो गया ये आइसक्रीम बनने के लायक। तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे, ऑफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मैं याद दिला दूँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ कमेंट्स करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करिए ताकि मेरा कोई भी वीडियो आप तक पहुँच सके। देखिए तो ये मैंने गैस ऑफ़ कर दिया, दिखा दिया मैंने। तो अब देखिए, इसको थोड़ा देर ठंडा होने के लिए हमको ऐसे ही छोड़ देना है फ्रेंड्स। लगभग हमको इसको ठंडा होते तक 10-15 मिनट 20 मिनट या आधा घंटा भी लग सकता है रूम टेम्परेचर में आने के लिए। तो हमको वैसे ही रखना है इसको। अभी हमको इसको फ्रिज में नहीं रखना है, थोड़ी देर बाद रखेंगे। तो देखिए, ये देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है। तो इसमें भी हम ट्रांसफ़र करके रख देंगे बाउल में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा हमको इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है और इसको ऐसी अभी सामान्य तरीके से ही हमको ऐसे ही रख देना है फ्रीज़र में। अभी हमको लगभग हमको एक से दो घंटे के लिए इसको ऐसे रख देना है ठंडा करने के लिए। बिल्कुल ये फ्रीज़र में रख देना है, जब अच्छे से ठंडा हो जाए ये, उसके बाद निकाल के देखिए ये अच्छे से ठंडा हो चुका, मैंने इसको निकाल लिया बाउल को फ्रीज़र से। अब हम इसको ग्राइंडिंग जार में लेके इसको थोड़ा ग्राइंडिंग जार में पूरा का पूरा डाल देंगे इसमें। ये देखिए, ये पूरा इसमें डाल लेंगे और उसके बाद पल्स मोड में इसको थोड़ा रोक रोक के हमको इसको चला लेना है ग्राइंडिंग जार में। ये देखिए बड़े जार में मैंने रख लिया था। इसको बड़े जार में ही हमको आ, चलाना होता है फ्रेंड्स। तो ये मैंने बड़े जार में ही ट्रांसफ़र किया था और ये देखिए कितना बढ़िया हो गया ये, बिल्कुल एक सार सा। तो अब हम इसको फिर से उसी बॉल में रख देंगे, जिसमें भी आपको बनाना हो या एयर टाइट आपके पास कुछ कंटेनर हो तो उसमें भी आप रख सकते हैं। मैंने इस बॉल में रख रहा है, रख लिया है, तो आप इसमें भी रख के बना सकते हैं। अभी देखिएगा मैं इसको कैसे लॉक वो करती हूँ। ये देखिए, तो ये हमने रख दिया। फिर इसको भी हम अब ये फाइल पे, एल्युमिनियम फाइल से, पेपर से मैंने इसको अच्छे से ढाँक लिया है। ये पैकिंग करने वाले एल्युमिनियम फाइल पेपर है फ्रेंड्स, तो इसको अच्छे से हमको पैक कर लेना है, इसमें हवा ना लगे ताकि, और फिर इसके ऊपर फिर प्लेट ढाँक के फिर रख देना है। तो मैंने इसको फिर से एक दो घंटे के लिए रख दिया था, दो तीन घंटे के लिए फिर से निकाल के फिर से मैंने ग्राइंडिंग जार में इसको चला के और फिर से इसको बाउल में ट्रांसफ़र करके कम से कम ये दो बार मैंने ऐसा किया है। उसके बाद ही मैं ये ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। इसमें काजू और बादाम है ये, तो ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहे तो डालें या फिर टूटी फूटी भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैंने सिर्फ काजू और बादाम डाला है ये बारीक कट करके, और आप चाहे तो यहाँ वेनिला एसेंस भी मिला सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, वैसे भी आइसक्रीम का टेस्ट बहुत बढ़िया आने वाला है ये देखिए। तो ये मैंने पैकिंग करके फिर से मैंने फ्रीज़र में रख दिया था। देखिए रख रही हूँ अभी मैं फ्रीज़र में, ये देखिए मैं आपको दिखा के। तो वही वाला फाइल पेपर है, मैंने दो तीन बार इस टाइप से किया इसलिए ऐसे सुकड़ा सुकड़ा सा दिख रहा है फ्रेंड्स। तो फिर से मैंने इसको पैक कर लिया है और फिर से ढाँक दिया है प्लेट, और इसको हम फिर फ्रीज़र में रख देंगे। तो मैं ओवरनाइट के लिए रख दिए थे मैंने। अब फिर मैंने दूसरे दिन मॉर्निंग में ये देखिए निकाल के सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है ये हमारा आइसक्रीम। ये देखिए मैं इसको आपको निकाल के भी दिखा रही हूँ कितनी बढ़िया, कितनी यम्मी यम्मी आइसक्रीम बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही कम चीज़ों से घर में ही हम बड़े आसानी से दूध से, सिर्फ दूध और शक्कर से ये बना सकते हैं ना। इसमें हमने कुछ भी नहीं डाला, सिर्फ मलाई डाला है, ऐड किया है और शक्कर और थोड़े से ड्राई।